हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल स्टडी टिप्स पर। आई होप कि आप सब बहुत अच्छे होंगे और आपकी प्रिपरेशन भी बहुत अच्छी चल रही होगी। आज है 27 जुलाई 2021 और आज के जितने भी इंपॉर्टेंट Current Affairs है जो कि पूरी तरह से एग्जाम रिलेवेंट होंगे। देखिए, बहुत ज़्यादा Current Affairs का जो फील्ड है उसमें कितना भी Current Affairs करे वो हमारे लिए कम होगा, लेकिन हम उतना ही Current Affairs डेली बेसिस पर करेंगे जो कि एग्जाम रिलेवेंट हो और आसानी से एग्जाम के टाइम पे हम याद कर पाएँ या फिर रिवीजन कर पाएँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं 27 जुलाई 2021 के मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs को। देखिए, अभी चल रहे हैं जो ओलंपिक, ठीक है, 27 जुलाई 2021 से ओलंपिक स्टार्ट हो गया है जापान के टोक्यो में, ठीक है, और उसका अपडेट हमें लेना जरूरी है क्योंकि टोक्यो ओलंपिक से अभी आने वाले जितने भी एग्जामिनेशन हैं, चाहे CGL हो, CHSL हो, सीपीओ, जेई या फिर NTPC सीबीटी टू जो NTPC अभी चल रहा है, ठीक है, ग्रुप डी, जितनी भी एग्जामिनेशन, SSC जीडी, सब में ओलंपिक जो है एक हॉट टॉपिक बनकर आपके सामने उभरेगा और हर सेट में आपको ओलंपिक, टोक्यो ओलंपिक से दो एक दो दो तीन करके क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। तो हम क्या करेंगे, उससे उसके मेडल को डेली वाइज पर अपडेट भी करेंगे और टोक्यो ओलंपिक से जितने भी क्वेश्चंस बन सकते हैं उसका एक वीडियो आपको आपके लिए मैं लेकर आऊँगा, तो आप उस वीडियो को देखना ना भूलिएगा। तो चलिए देखते हैं कि अभी तक यानी कि 26 जुलाई 2021 तक, आज है 27 जुलाई और 26 जुलाई 2021 तक इंडिया का क्या पोजीशन रहा है और, और कंट्रीज कौन से कंट्रीज टॉप पे है, दूसरे तीसरे पे कौन है। तो देखिए, जापान अभी फर्स्ट स्थान पर चला गया, ठीक है, पहले आ, कल था जापान पहले दूसरे स्थान पर, चाइना था फर्स्ट और यूएसए था उसके बाद, लेकिन जापान अभी फर्स्ट स्थान पे चल गया है आठ गोल्ड लेकर, ठीक है, आठ गोल्ड के साथ जापान फर्स्ट स्थान पे है। दूस-, उसके पास दो सिल्वर है, तीन ब्रॉन्ज है, टोटल उसके पास तेरह मेडल हो गए हैं। तेरह मेडल के साथ वो फर्स्ट स्थान पर। आप देख रहे होंगे यूनाइटेड स्टेट के पास पंद्रह मेडल है, लेकिन ये दूसरे स्थान पर क्यों है? इसके पास अट्ठारह मेडल है, ये दूसरे स्थान पर क्यों है? कल मैंने बताया था कि जो गोल्ड के मामले में जो सबसे ज़्यादा होता है उसकी रैंकिंग ज़्यादा हो जाती है। जैसे कि यूनाइटेड स्टेट्स के पास सात मेडल है गोल्ड, उसके पास चाइना के पास छः है, तो इसीलिए ये एक दो तीन इस तरह से पायदान पर आ गया है। रसिया के पास टोटल बारह मेडल है। और यहाँ पर देखिए इंडिया, हमारा इंडिया जिसका कि अभी रैंकिंग चौंतीसवां है, ठीक है, रैंकिंग चौंतीसवां है, ये हो गया चौथा, ये हो गया तीसरा, ये हो गया सेकंड, ये हो गया फर्स्ट। तो अभी जो है हमारे इंडिया, जो प्यारा भारत है, उसने केवल और केवल अभी हमारे इंडिया के पास एक ही मेडल आया है, वो भी सिल्वर मेडल। किसने लिया? मीराबाई चानू ने वेट लिफ्टिंग में, ठीक है। तो इसलिए मीराबाई चानू को जो मणिपुर की सरकार है एएसपी के पद पर नियुक्त करने जा रही है। चलिए हम लोग देखते हैं कि आज का जयंती, ठीक है, जिनका निधन अभी हाल ही में हो गया, वो कौन थी? Who was Jayanti who passed away recently. आप यहां पर देख पा रहे होंगे जानी मानी कन्नड़ अभिनेत्री, इन्होंने 500 से भी अधिक मूवी में, कन्नड़ मूवी, तेलुगु, मलयालम सारे मूवी में मिलाकर 500 से भी अधिक मूवीज में काम किया है। बहुत जानी मानी हस्ती है और इनका अभी निधन हो गया। इनके बेटे कृष्ण कुमार ने इसकी पुष्टि की थी कल, ठीक है। तो ये कन्नड़ एक्ट्रेस है जयंती, जिनका अभी निधन हो गया, ठीक है। और इन्हें जो कि कन्नड़ में, कन्नड़ में इन्हें अभिनय शारदे उपाधि, अभिनय शारदे उपाधि से भी सम्मानित किया गया था, अभिनय शारदे उपाधि से भी सम्मानित किया गया था इन्हें, इसे आपको याद रखना है। वहीं पर आपको एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ओबिचुरी है, निधन है। देखिए बांग्लादेश के, बांग्लादेश के एक प्रसिद्ध लोक गायक था, ठीक है, बांग्लादेश का एक फेमस लोक गायक है, फोक सिंगर है, ठीक है, जिसका नाम है आलमगीर फकीर। क्या नाम है? आलमगीर फकीर। अगर आप वीडियो को एंड तक देखते हैं तो आपको जितने क्वेश्चन है उससे रिलेटेड बहुत सारे फैक्ट्स, उससे रिलेटेड जो फैक्ट होगा, ऑप्शन से रिलेटेड फैक्ट होगा, सारे कुछ यहाँ डील करते हैं। आप वीडियो को एंड तक देखना। अगर आपको पीडीएफ डाउनलोड करना है, वीडियो के कमेंट बॉक्स में जाइए, वहाँ कमेंट पे में पिन कर दिया जाता है पीडीएफ को, आप वहां से डाउनलोड करके इसे रिवीजन कर सकते हैं। आलमगीर फकीर का भी निधन हो गया और ये कौन थे? बांग्लादेश के प्रसिद्ध फोक सिंगर थे, यानी कि लोक गायक थे। इनका निधन हो गया आलमगीर फकीर, ये भी आपको याद रखना है। डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम की पुण्यतिथि कब मनाई जाती है? When is the death anniversary of doctor APJ Abdul Kalam celebrated? देखिए एपीजे अब्दुल कलाम, ठीक है, इनका 27 जुलाई 2021, इस बार 2021 है, और इसकी कौन सी पुण्यतिथि है, कितने नंबर की पुण्यतिथि है? तो देखिए सिक्स्थ नंबर की, ठीक है, सिक्स छठवां पुण्यतिथि है, मतलब डेथ एनिवर्सरी छठवां है, यानी कि 27 जुलाई 2015, 27 जुलाई 2015 को डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम का निधन हो गया था, ठीक है। और इनके बारे में, एक एपीजे अब्दुल कलाम के बारे में इनकी बुक्स, इनको कौन-कौन से अवार्ड्स मिले हैं, इनकी क्या उपलब्धियां रही है, इनके सारे कुछ एक वीडियो में मैं कवर कर दूंगा। तो आपको जान, एपीजे अब्दुल कलाम के बारे में इतनी जानकारी होनी चाहिए क्योंकि इससे एग्जाम में पूछा जा सकता है। 27 जुलाई 2015 को Shillong IIM, Indian Institute of Management Shillong में, ठीक है, ये क्या कर रहे थे, एक भाषण दे रहे थे, वहीं पर इनको हार्ट अटैक आ गया और वहीं पर उनकी मृत्यु, उसी दिन उनकी मृत्यु हो गई थी आईआईएम शिलोंग में, ठीक है। और इनका जन्म जो हुआ था पंद्रह अक्टूबर, पंद्रह अक्टूबर, कहीं पर आप देखेंगे 1932, कहीं पर आप देखेंगे 1931, तो आपको 1931 याद रखना है। 15 अक्टूबर 1931 को रामेश्वरम तमिलनाडु में इनका जन्म हुआ था। और ये जो राष्ट्रपति भी थे, भारत के राष्ट्रपति भी थे, कितने नंबर के राष्ट्रपति थे? तो ग्यारहवें, ठीक है, ग्यारहवें नंबर के ये राष्ट्रपति थे, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया थे, ठीक है। और ये कब बने थे प्रेसिडेंट? तो ये बने थे 18 जुलाई 2002, 18 जुलाई 2002 को 11वें नंबर के प्रेसिडेंट बने थे भारत के। और इनका पूरा नाम क्या है? डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम का अगर आपसे पूछा जाए कि इनका पूरा नाम क्या है तो आपको याद रखना है, इनका पूरा नाम है अबुल पैकिर जैनुलाब्दीन अब्दुल कलाम, डॉक्टर अबुल पैकिर जैनुलाब्दीन अब्दुल कलाम। ये बात हो गई अब्दुल कलाम से रिलेटेड। अब देखिए, मेरी सरकार पोर्टल, मेरी सरकार पोर्टल किस राज्य सरकार के द्वारा लॉन्च किया गया? ये जो पीडीएफ है बाइलिंगुअल है, आप यहां से डाउनलोड करके इसे जरूर देखिएगा। मेरी सरकार portal has been launched by which state government? Uttar Pradesh government के द्वारा। किसके द्वारा? उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा। माई गॉव, माई गॉव यूपी, ठीक है, माई गॉव, माई जीओवी यूपी, ठीक है, मेरी सरकार पोर्टल उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा लॉन्च किया गया है। किस लिए? तो ये जो मेरी सरकार पोर्टल है जो कि उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा लॉन्च किया गया है, इससे क्या होगा, इस ऐप के थ्रू सरकार यानी कि योगी सरकार, योगी गवर्नमेंट और उत्तर प्रदेश की जनता आपस में सीधे कन्वर्सेशन कर सकती है, बीच में कोई बिचौलिया का काम नहीं है। इस पोर्टल के थ्रू आप डायरेक्ट गवर्नमेंट से कन्वर्सेशन कर सकते हैं, अपनी अपने जो आपकी जो दिक्कतें हैं, आपके जो कष्ट हैं, परेशानियां हैं, उनको आप डायरेक्ट सरकार से शेयर कर सकते हैं, उनका समाधान किया जाएगा। तो इसलिए इस पोर्टल को लॉन्च किया गया है उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा। अगर उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट की बात करें तो इनका कुछ एप्लीकेशन, मोबाइल एप्लीकेशन, उनके बारे में भी आपको याद होना चाहिए, जैसे कि उद्यम, उद्यम सारथी ऐप उत्तर प्रदेश का ऐप है, ठीक है, उद्यम सारथी ऐप उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा लॉन्च किया गया है। उद्यम सारथी, प्रवासी राहत मित्र ऐप, प्रवासी राहत मित्र ऐप आपको ये भी याद रखना है, उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट क्या है, ठीक है, प्रवासी राहत मित्र ऐप। ये बात है कुछ उत्तर प्रदेश से रिलेटेड। अब वहीं पर देखते हैं बिहार है, हरियाणा है, राजस्थान है। अच्छा, अभी हरियाणा के, हरियाणा के अभी राज्यपाल कौन है? अभी 8 राज्यों का राज्यपाल में फेरबदल किया गया था मंत्रिमंडल से पहले। तो हरियाणा का राज्यपाल कौन है? बंडारू दत्तात्रेय। कौन है हरियाणा के राज्यपाल? बंडारू दत्तात्रेय। इससे पहले कौन थे? सत्यदेव नारायण। सत्यदेव नारायण कहाँ चले गए? त्रिपुरा चले गए, ठीक है। तो ये कुछ बातें आपको याद होनी चाहिए। राजस्थान के गवर्नमेंट गवर्नर कौन है? कलराज मिश्र, जो कि पहले से हैं। यहाँ के सीएम कौन है? अशोक गहलोत। बिहार की कौन है? फागू चौहान। नीतीश कुमार सीएम है। उत्तर प्रदेश के आनंदीबेन पटेल मध्य प्रदेश की भी थी, लेकिन मध्य प्रदेश में मंगू भाई छगन भाई जी को वहां का गवर्नर बना दिया गया। तो अब उत्तर प्रदेश की केवल अकेली गवर्नर बन गई आनंदीबेन पटेल। तो ये बात हो गई यहाँ से। तो ऐप्स पोर्टल के भी बारे में भी हम एक वीडियो बनाएंगे, वहां से आप देख लीजिएगा टॉपिक वाइज current affairs में। अब देखिए, टोक्यो ओलंपिक में स्वर्ण पदक हासिल करने वाली सबसे युवा खिलाड़ी मोबीजी निसिया, मोमीजी निसिया सबसे युवा खिलाड़ी बन गई हैं गोल्ड मेडल हासिल करने वाली। और ये कब हुआ? टोक्यो ओलंपिक 2021 जो अभी चल रहा है उसमें। ये कहाँ की है? जापान की है। मोमीजी निसिया, मोमीजी निसिया तेरह साल, तेरह साल तीन सौ तीस दिन, यानी कि thirteen year three thirty डेज इनका एज हो रहा है, ठीक है, तेरह साल तीन सौ तीस दिन इनका एज हो रहा है और इन्होंने जीत लिया है गोल्ड मेडल टोक्यो ओलंपिक में और ये सबसे युवा खिलाड़ी बन गई हैं जापान की, ठीक है। वहीं पर बात करें ये किसके, आप देख रहे होंगे ये ये कौन सा गेम खेली है, तो स्केट बोर्ड पर, स्केट बोर्ड पे ये स्केट स्केटिंग करती हैं और इस कंपटीशन में इन्होंने गोल्ड मेडल हासिल किया है, सबसे युवा खिलाड़ी बन गई, आपको ये याद रखना है। देखिए यहाँ पर एक फैक्ट है, ठीक है, ये फैक्ट है, इसको आपको पता होना चाहिए कि कर्नाटक के मुख्यमंत्री बी एस येदियुरप्पा ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया। इस, इसने अपना इस्तीफा पत्र किसको दिया, तो अभी कर्नाटक के गवर्नर बनाए गए हैं थावरचंद गहलोत जी को, ठीक है, थावरचंद गहलोत जी को कर्नाटक के गवर्नर बनाए गए हैं और ये जो बी एस येदियुरप्पा है इनको जाकर इस्तीफा पत्र दे दिया और इनका जो कार्यकाल था दो वर्ष अभी इन्होंने पूरा किया है। ये बात हो गया इससे रिलेटेड। अब देखिए किस राज्य सरकार द्वारा मीराबाई चानू को एएसपी नियुक्त किया गया है, which state government appointed Mirabai Chanu as ASP. देखिए मीराबाई चानू बहुत ही मतलब गर्व है हमें अपने देश की बेटियों पर, क्योंकि हमारे देश की जो पहला जो सिल्वर हासिल किया है मीराबाई चानू ने टोक्यो ओलंपिक में, मीराबाई चानू ने वेट लिफ्टिंग में, आप यहाँ देख रहे होंगे वेट लिफ्टिंग में पहला सिल्वर जो इन्होंने ही लॉन्च ग्रहण किया है, इन, इनके द्वारा ही जीता गया। अच्छा, अभी तक क्या कोई और पदक आया है, तो हमने पहले भी देख लिया इससे पहले, ठीक है। तो मणिपुर गवर्नमेंट के द्वारा इन्हें एएसपी नियुक्त किया गया। अगला देखते हैं कि उत्तराखंड के कृषि उत्पादों की पहली खेप किस देश को निर्यात की गई। बहुत बड़ी मतलब ये बहुत अच्छी बात है, ठीक है, कि इससे क्या होगा कि जो एक्सपोर्ट मतलब हमारा क्या होगा, इससे प्रोत्साहन मिलेगा। तो यहाँ की उत्तराखंड के कृषि उत्पाद यानी कि उत्तराखंड के सब्जियों फलों का कृषि उत्पाद का पहली खेप एक्सपोर्ट किया गया किसको, तो यूएई यानी कि संयुक्त अरब अमीरात को, अमीरेट्स को ये उत्तराखंड का कृषि उत्पाद का पहली खेप निर्यात किया गया, ठीक है। तो इसको आपको याद रखना है कि उत्तराखंड का जो मतलब यानी कि उत्तराखंड के आ, कौन सा, उत्तराखंड के हरिद्वार, ठीक है, हरिद्वार के किसानों किसानों ने किसानों के द्वारा इस कृषि उत्पाद को भेजा गया कहाँ पर, यूएई के द्वारा। इसमें आप देख रहे होंगे करेले, नाशपाती, ठीक है, भिंडी है, करी पत्ता है, इन सब जैसे आ, क्या बोलते हैं कि, कि कृषि उत्पादों को भेजा गया यूएई के। इससे पहले भी उत्तराखंड का एक बाजरा, ठीक है, उत्तराखंड का बाजरा डेनमार्क को, उत्तराखंड का बाजरा डेनमार्क मार्क को निर्यात किया जा चुका है, ठीक है। तो यहां से इतना बात आपको याद रखना है। ग्रेट लर्निंग का अधिग्रहण किसके द्वारा कर लिया गया है, ग्रेट लर्निंग, ठीक है, ग्रेट लर्निंग एक एड टेक, ठीक है, पढ़ाई से रिलेटेड एक टेक्नोलॉजी सॉफ्टवेयर है, ठीक है, स्टार्टअप था, एडुटेक सॉफ्टवेयर है, ठीक है।
और ये जो ग्रेट लर्निंग है, ठीक है, एक स्टार्टअप था, इसको अधिग्रहित कर लिया, यानी कि इसको एक्वायर्ड कर लिया गया किसके द्वारा, बायजूस लर्निंग ऐप के द्वारा। बायजूस लर्निंग ऐप के द्वारा इसको एक्वायर्ड कर लिया गया है। आप यहाँ से देख रहे होंगे बायजूस और ग्रेट लर्निंग इसको एक्वायर कर चुके हैं। तो आपको अगर पूछा जाए कि ग्रेट लर्निंग का अधिग्रहण किसके द्वारा कर लिया गया है, तो बायजूस, याद रखना है इतना। देखिए अगला क्वेश्चन है आईएसए यानी कि international solar alliance, international solar alliance जो कि इंडिया में इसका इंडिया इंडिया में इंडिया के गुरुग्राम में इसका हेडक्वार्टर है, ठीक है। और इसकी स्थापना कब हुई थी, आईएसए की स्थापना कब हुई थी, इसको आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, ठीक है। तो इंटरनेशनल सोलर अलायंस में अभी अभी किस देश को शामिल किया गया, स्वीडन को, ठीक है, स्वीडन को अभी शामिल किया गया, यानी कि सबसे नए मेंबर के रूप में स्वीडन है। और अभी कितने मेंबर हो गए हैं, तो 124 मेंबर हैं, 124 मेंबर है इंटरनेशनल सोलर अलायंस में। इससे पहले अब बात बता दें कि जो इंटरनेशनल सोलर अलायंस का स्थापना किया गया था वो कहां पर किया गया था, पेरिस फ्रांस में, पेरिस फ्रांस में। और ग्रीस, ग्रीस जो है, ग्रीस और टिना त्रिनाद एंड टोबैगो स्वीडन से पहले इन इन दो देशों ने आईएसए की सदस्यता ली थी, आईएसए में शामिल हुए थे। तो ये बात हो गया आईएसए की। और अगर इंटरनेशनल सोलर अलायंस के डायरेक्टर जनरल के बारे में बात करें तो ये हैं अजय माथुर साहब, अजय माथुर साहब, ठीक है, अजय माथुर साहब। तो आपको इतना याद रखना है यहाँ से। अगला है नागरिक उड्डयन सुरक्षा ब्यूरो के डीजी कौन बने हैं, Who has become the DG of civil aviation security bureau. उड्डयन मंत्री कौन बने हैं, उड्डयन मंत्री अभी किसे बनाया गया है, तो आपको याद रखना है ज्योतिरादित्य सिंधिया को उड्डयन मंत्री बनाया गया। इससे पहले हरदीप सिंह पुरी थे और हरदीप सिंह पुरी को अभी पेट्रोलियम मंत्रालय दे दिया गया है। तो एक कैबिनेट मिनिस्ट्री से रिलेटेड एक वीडियो मैंने बनाया था, उसको आप जाकर देख लीजिए, जिससे कि आपको कैबिनेट मिनिस्टर, कौन से कैबिनेट मिनिस्टर को कौन सा मिनिस्ट्री दिया गया है, आपको बहुत आसानी से याद हो जाएगी। तो ये है नासिर कमल जी, ठीक है, नासिर कमल जी को, जो कि एक आईपीएस अधिकारी थे, इनको बनाया गया है नागरिक उड्डयन सुरक्षा ब्यूरो के डीजी डायरेक्टर जनरल। वहीं पर आप देख रहे होंगे कल मैंने बताया था यूसुफ अली, ठीक है, इन्हें यूएई का सर्वोच्च नागरिक सम्मान से इन्हें सम्मानित किया गया अबू धाबी अवार्ड 2021, ठीक है, अबू धाबी अवार्ड 2021 से यूसुफ अली जी को सम्मानित किया गया है। ये भारतीय मूल के यूएई में रहने वाले हैं, ठीक है। तो अगर आपको यहां से पूछा जाए यूसुफ अली, और यूसुफ अली को इसके बाद Abu Dhabi chamber of commerce, देखिए A D C C I, Abu Dhabi chamber of commerce and industry, Abu Dhabi Abu Dhabi chamber of commerce and industry का इन्हें उपाध्यक्ष भी बनाया गया। इसके बाद इन्हें उपाध्यक्ष भी बनाया गया, आपको ये भी याद रखना है। शिव नाडर, ठीक है, एच सी एल टेक, ठीक है, एच सी एल टेक के एमडी थे, एच सी एल टेक क्या एमडी थे, और अभी इन्होंने यूसुफ शिव नाडर ने इससे इस्तीफा दे दिया है, ये भी आपको याद रखना है, इस्तीफा दे दिया है H C L MD, H C L tech के एमडी थे। वहीं पर अब अगर बात करते हैं प्रमोद भगत, ठीक है, प्रमोद भगत, इसका नाम आपको याद रखना है कि जो प्रमोद भगत है इन्हें differently abled, differently abled sportsman of the year, sportsman differently able sportsman of the year 2019 से इन्हें सम्मानित किया गया है। Differently abled sportsman of the year 2019, तो प्रमोद भगत को सम्मानित किया गया है। इतना बात हो गया। और देखिए यहाँ पर एक बुक से रिलेटेड है कि अशोक लवासा की एक बुक आई है an ordinary life portrait of Indian generation, ठीक है, an ordinary life portrait of Indian generation, Ashok Lavasa, जो कि पहले चुनाव आयुक्त रह चुके हैं, जो कि हमारे इलेक्शन कमिश्नर रह चुके हैं, और ये एडीबी यानी कि एशियन डेवलपमेंट bank में उपाध्यक्ष 2020 में बने थे और इसके लिए इन्होंने इलेक्शन कमिश्नर के रूप से इलेक्शन कमिश्नर से इस्तीफा के पद से इस्तीफा दे दिया था। अशोक लवासा ने बुक लिखी है एन ऑर्डिनरी लाइफ, इतना आपको याद रखेंगे कीवर्ड को तो आप पकड़ लेंगे कि कौन सा बुक है, आंसर टिक करके आ जाएंगे। तो अशोक लवासा का बुक है an ordinary life portrait of Indian generation. तो ये रही आज की मोस्ट इंपॉर्टेंट current affairs. अगर आपको ये कंटेंट अच्छा लगता है, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो आप, और मैं आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो जरूर अच्छी लगी होगी और ये कंटेंट भी आपको पसंद आया होगा, तो आप जरूर अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना ना भूलें, क्योंकि ऐसे ही यूजफुल वीडियोज आपके लिए हम लेकर आते हैं। और आपके, अगर आपके सक्सेस में, आपकी सफलता में हमारी थोड़ी भागीदारी होगी तो हमें बहुत खुशी होगी। तब तक के लिए सेफ रहें, स्वस्थ रहें। मिलते हैं ऐसे ही यूजफुल वीडियो के साथ कल के सेशन में नए current affairs के साथ। जय हिंद, जय भारत।